तो RAS मुख्य परीक्षा की तैयारी में एक बार फिर से मैं आप सभी के साथ हाजिर हूं एक और नया टॉपिक लेकर के। वर्ल्ड इकोनॉमी का हमारा यह तीसरा टॉपिक है जो है विश्व व्यापार संगठन। अगर आप मेरी पिछली दोनों कक्षाएं देख चुके हैं तो आप इसके साथ आगे बढ़े, नहीं तो एक बार आप मेरा इसी कोर्स की जो दो पिछली कक्षाएं हैं World Bank और IMF, एक बार उन्हें भी देख लें ताकि आपका कोर्स जो है स्मूथली एक टॉपिक टू टॉपिक कवर होता हुआ चले। तो हम विश्व व्यापार संगठन पर बात करेंगे और चीज़ों को रिलेट करते हुए चलेंगे। एक बात का एक समझदारी आप ये रखिए कि अगर आप मुख्य परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आप ऐसे वीडियोस या ऐसी कक्षाओं से बचें जहां पर आपको कोई कंटेंट नहीं मिल रहा हो, क्योंकि कंटेंट बहुत ज़रूरी है। और मैं अपनी हर कक्षा में आपको कंटेंट या फिर स्ट्रेटेजी, इन दो चीज़ों पर ही बात करता हूँ। उसके अलावा मैं आपको किसी तरह की कोई कक्षाएं इसीलिए नहीं देता हूँ। हमसे और अधिक जो चीज़ें हैं वो लेने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं, जिस पर मैं आपको डेली कुछ अपडेट्स देता रहता हूँ, कुछ विशेष जो सूचनाएं होती है या फिर जो भी कंटेंट आपके लिए होता है वो वहाँ पर मैं उपलब्ध कराता हूँ, तो आप उसे वहाँ ज्वाइन कर सकते हैं। इस क्लास के नोट्स की अगर हम बात करें तो वो नोट्स हमारी एप्लीकेशन RAS junction ऐप पे फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल हैं हमारे वर्ल्ड इकोनॉमी के कोर्स में, तो आप उसे ज्वाइन कर लीजिए और वहाँ से आप इसकी पीडीएफ को प्रिंट भी कर सकते हैं और अपने नोट्स तैयार कर सकते हैं, ताकि आपको परीक्षा के समय अपने जो सात से दस नंबर का प्रश्न इसमें से पूछा जाता है वो आपका आसानी से कवर हो जाए। टॉपिक थोड़े से टेढ़े हैं इसलिए मैंने इसको सबसे पहले लिया है और पांच कक्षाओं में हमारा कोर्स पूरा हो जाएगा। ठीक है, चलिए तो आज हम बात करेंगे विश्व व्यापार संगठन के बारे में। आप सभी को मैंने बताया है पहले कि जो ब्रेटन वुड्स हमारा जो समझौता है, ठीक है, ब्रेटन वुड्स के परिणाम स्वरूप आपकी दो संस्थाएं विश्व व्यापार संघ, विश्व World Bank और IMF, ये दोनों अस्तित्व में आए थे, लेकिन जो ITO की अवधारणा थी, International Trade Organisation, वो अस्तित्व में नहीं आ पाई थी। उसके बाद में जो है एक और सम्मेलन का आयोजन किया गया था, ठीक है, 1948 में व्यापार पर, और उसके परिणाम स्वरूप गैट नामक एक जो है समझौता अस्तित्व में आया और वहीं से विश्व व्यापार संगठन सामने आया। खैर हम अभी उस पर डिटेल में चर्चा करेंगे, पहले हम इसका परिचय ले लेते हैं कि विश्व व्यापार संगठन क्या है। जैसा कि इसका नाम हमको दर्शा रहा है, विश्व मतलब पूरे पूरे विश्व का है, व्यापार मतलब जिसमें एक देश से दूसरे देश के बीच में वस्तु या सेवा का जो भी विनिमय होता है, ठीक है, उसको ये देखता है, और संगठन मतलब समूह है, मतलब इसमें एक से अधिक देश सम्मिलित हैं। पूरे विश्व के अधिकतर देशों का सबसे बड़ा संगठन अगर हम कहें तो वो हम किसको कहेंगे, विश्व व्यापार संगठन को कहेंगे। तो अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। काम क्या होता है, अब संगठन बना है तो सारे सदस्य हैं और सदस्य मिलकर के कुछ नियम निर्धारित करते हैं कि भैया मान लो एक देश से दूसरे देश में कोई भी चीज़ जा रही है तो उसको किस नियम से भेजना है, कैसे उनकी पैकिंग होनी चाहिए, क्या उन पर शुल्क लगनी चाहिए, क्या प्रशुल्क लगनी चाहिए, आ, उनकी मात्रा कितनी होनी चाहिए, ठीक है, ये सारी चीज़ें ये निर्धारित करता है।
इसके केंद्र में क्या है? बहुत से समझौते, बहुत से एग्रीमेंट किए गए अलग अलग क्षेत्रों में। ये एग्रीमेंट वस्तु व्यापार से जुड़े हो सकते हैं, ठीक है, जैसे कि आप गेहूं को भेज रहे हैं एक देश से दूसरे देश में, या फिर एक कंप्यूटर को एक देश से दूसरे देश में भेज रहे हैं। ये सेवा से संबंधित हो सकते हैं, जैसे कि आप कोई सॉफ्टवेयर रिलेटेड सर्विस एक देश से दूसरे देश में दे रहे हैं, ठीक है, या फिर आप कोई प्रबंधन की सेवा दे रहे हैं, पर्यटन से संबंधित सेवा दे रहे हैं। ये आपके बौद्धिक संपदा से जुड़े भी हो सकते हैं, जिसमें आप मान लीजिए कि एक बहुत अच्छे कलाकार हैं और एक देश से दूसरे देश में अपना प्रदर्शन करने जा, उनको लेकर के क्या नियम होने चाहिए वो इसमें तय होते हैं, ठीक है। ज़्यादातर जो समझौते हैं उन पर देशों ने बातचीत की है, मतलब कई लंबे दौर की वार्ताएं हुई है, बैठे हैं, बैठ करके एक निर्णय पर आए हैं और फिर सबने ये तय किया है कि हाँ हम सब इन निर्णयों का पालन करेंगे, क्योंकि ये जरूरी है। विश्व व्यापार में अगर कोई हर कोई अपनी मनमानी करने लगे, अगर नियम कायदे कानून ना हो तो व्यापार बिगड़ना संभव है और एक देश दूसरे देश पर अधिकार कर लेगा, जैसा कि उपनिवेशवाद के दौरान हमने देखा था। इंग्लैंड ने अपनी नीतियां पूरे विश्व के देशों पर थोपी, यूरोपीय देशों ने थोपी और इस तरह से पूरे विश्व को अपना उपनिवेश बनाया। उसी चीज से बचने के लिए यहाँ पर यह पद्धति अपनाई गई है। ज़्यादातर समझौतों को देशों की संसदों ने भी जो है अधिनियम बनाकर पुष्टि की है और ये सिद्धांत इस प्रणाली की नींव है। तो हमारा विश्व व्यापार संगठन टिका हुआ है कुछ समझौतों पर, उन समझौतों पर हम चर्चा करेंगे। उद्देश्य क्या है विश्व व्यापार संगठन का? एक ही उद्देश्य है, व्यापार सुगम बने, मतलब व्यापार करने में किसी व्यापारी को परेशानी ना हो, निर्बाध रूप से ईमानदारी पूर्वक व्यापार किया जाए और लगभग सभी देशों को व्यापार में बराबर की हिस्सेदारी बने। मतलब ऐसा ना हो कि एक तो बेचारा उपभोक्ता बन जाए और दूसरा जो है निर्यातक बन जाए, नहीं, सभी आयात करें, सभी निर्यात करें, जिसके पास जो चीज़ उपलब्ध है उस हिसाब से वो चीज़ों की उपलब्धता हर देश में बनी रहे, वो भी उचित मूल्यों पर, ठीक है। तो आयातकों को, निर्यातकों को और उत्पादकों को उनका बिजनेस कैसे चलाना है इसमें मदद करने का काम ये विश्व व्यापार संगठन करता है। और विश्व के अट्ठानवे प्रतिशत से अधिक जो वैश्विक व्यापार है उसका प्रतिनिधित्व इसके देश करते हैं, क्योंकि देश ही इतने ही हैं, एक सौ चौंसठ के करीब देश इसमें सम्मिलित हैं। एक सौ साठ संयुक्त राष्ट्र के सदस्य हैं, मतलब जो संयुक्त राष्ट्र के सदस्य बन चुके हैं, जबकि जैसे यूरोपियन यूनियन हो गया तो ये एक समूह है, ठीक है। हांगकांग, मकाओ और ताइवान जैसे देश भी, जिनको अभी तक संयुक्त राष्ट्र ने मान्यता तो नहीं दी है, लेकिन अपना इनका एक एरिया है जहाँ पर इनको मुक्त व्यापार करने की पद्धति इनके पास है, या फिर ये अपने प्रशासित करते हैं स्वयं, संप्रभु की तरह प्रशासित करते हैं अपने व्यापार के मामलों को, ठीक है। स्थापना कब हुई? एक जनवरी उन्नीस सौ पचानवे को। अब आप बोलोगे सर इतना लेट, जबकि हम तो उन्नीस सौ अड़तालीस की बातें कर रहे हैं। बिल्कुल दोस्तों, उन्नीस सौ अड़तालीस में एक गेट नामक समझौता किया गया था और उसी में सुधार करते हुए, ये पहले संधि था, क्या था, एक संधि थी और उस संधि के आधार पर था, लेकिन बाद में इसे प्रतिस्थापित कर दिया गया एक संगठन से, ठीक है। तो पहले क्या थी, एक संधि थी, दो देशों के बीच में संधि हो सकती है, लेकिन जब संगठन बन जाता है तो बराबरी की भागीदारी हो जाती है।
उद्देश्य क्या है? व्यापार में टैरिफ और बाधाओं में कमी लाना। टैरिफ क्या होता है ये भी मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूँ। दरअसल दोस्तों दो शब्द होते हैं, एक होता है मूल्य, ठीक है, और एक होता है टैरिफ। इन दोनों में अंतर आप समझ लीजिए। मूल्य का मतलब होता है जिस मूल्य, जिस कीमत पर किसी वस्तु को बेचा जाता है। मतलब मान लीजिए आपने किसी से गेहूं खरीदा पंद्रह रुपए किलो में, ठीक है, तो ये पंद्रह रुपए जो है ना ये इसका मूल्य हो गया। लेकिन एक देश से दूसरे देश में जाते समय मान लीजिए ये देश बोलता है कि अगर मेरे यहाँ से कोई भी एक किलो गेहूं जाएगा तो मैं उस पर एक रुपये क्या लूँगा, चार्ज लूँगा, तो वहाँ जाकर के ये सोलह रुपये में बिकेगा। तो ये जो एक रुपये है ना, ये एक रुपये क्या कहलाता है, टैरिफ। ये एक रुपया प्रशुल्क हो गया। तो आपकी जो कीमत है उस पर कोई भी चार्ज अगर आप लेते हो बीच में तो वो प्रशुल्क के रूप में होता है। तो टैरिफ्स को कम करना, मान लीजिए आपने भारत में आप यहाँ से कोई चीज़ जो है बेचना चाहते हैं, कहाँ पर, भारत में, अमेरिका से। अब यहाँ से आप पंद्रह रुपये में चीज़ को बेचते हैं, भारत बोलता है नहीं मैं दो रुपये शुल्क लगाऊंगा, तो ये सत्रह रुपये में बिकेगी। जबकि बाजार में घरेलू में अगर ये पहले से पंद्रह में अवेलेबल है तो कोई सत्रह में खरीदेगा ही नहीं। तो इसलिए ये जो दो रुपये का टैरिफ है इस पे बातचीत करके इसको कम करने की बात की जाएगी कि नहीं यार ये तुम बहुत ज़्यादा ले रहे हो, इसको कम करो, इतना करो कि कंपटीशन बना रहे, ठीक है। तो बाहर से आने वाली वस्तुओं पर मान लीजिए कोई इस तरह के शुल्क लगा देगा तो डेफिनेटली वो देश क्या कर रहा है, एक तरह से अपने घरेलू जो है उनको संरक्षण प्रदान कर रहा है व्यापार को। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, इसलिए टैरिफ्स में कमी करना या फिर और भी कोई जो बाधाएं या बैरियर्स हैं उनको कम करने का काम इसके अंतर्गत किया जाता है। महानिदेशक कौन है इसके? नंगोजी ओंकोजो इवेला, ये महिला हैं जो नाइजीरिया की हैं, ठीक है, इनका नाम थोड़ा ऐसा ही है, गोजी ओंकोजो इवेला, और स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय है। बेसिक हो गया। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। इतिहास मैंने आपको बता दिया है कि विश्व व्यापार संगठन की स्थापना हुई है 1948 के गैट समझौते के स्थान पर। कब? उन्नीस सौ पचानवे में। तो 1948 में गैट समझौता बनाया गया था। गैट का मतलब होता है general agreement on tariff and trade, मतलब जनरल एग्रीमेंट, सामान्य समझौता, किस पर? टैरिफ एंड ट्रेड पर। तो टैरिफ और व्यापार पर सामान्य समझौता, एक समझौता सभी देशों ने मिलकर बनाया था और उसके अधीन कुछ नियम कायदे कानून बनाए गए थे। उसके बाद में लगातार 1948 से लेकर के उन्नीस सौ पचानवे तक आठ दौर की वार्ताएं हुई। मतलब जैसा कि मैंने कहा कि WTO का काम ही वार्ता करना है, ये पहले बातचीत करेगा और जब तक सारी पार्टी सही सहमत नहीं हो जाती तब तक कोई भी कानून लागू नहीं करेगा, ठीक है। तो जब लगातार इन्होंने बात की, एक दौर चले इसके, पहला दौर, दूसरा दौर, तो उनकी अवधि हुई। जैसे कि आठवां दौर चला 1986 से लेकर के उन्नीस सौ चौरानवे तक, जिसको बोलते हैं उरुग्वे दौर। और इस उरुग्वे दौर के अंतर्गत इन्होंने बात की, इन्होंने माना कि हमको एक संगठन की जरूरत है और उस संगठन को इन्होंने स्थापित किया 1 जनवरी उन्नीस सौ पचानवे को। इसका नाम दिया विश्व व्यापार संगठन।
जो ब्रेटन वुड समझौता हुआ था उसमें कोशिश की थी आईटीओ स्थापित करने की, International Trade Organisation, लेकिन वो स्थापित हुआ नहीं। तो फिर हमने यहाँ पर नया एक World Trade Organisation के नाम से स्थापित किया। अच्छा, इसकी जो बातचीत पूरी हुई थी वो उन्नीस सौ चौरानवे में हुई थी, उरुग्वे दौर में, मराकेश में, और इसीलिए इसको मराकेश समझौते के अनुरूप स्थापित माना जाता है। तो मराकेश वो समय है, वो वो सम्मेलन था जिसके अंदर ये बात हुई और फाइनली इन्होंने ये कहा कि हाँ, अब हम सब मिलकर के WTO नामक एक संस्थान स्थापित कर रहे हैं। अब आप खुद सोचिए कि WTO के कार्य क्या हो सकते हैं। एक संगठन जो व्यापार को नियंत्रित करने के लिए बनाया है उसका काम क्या होगा? बिल्कुल सिंपल सी बात है। विद्यालय प्रबंधन, जैसे विद्यालय है, विद्यालय का काम सबसे पहला होता है शिक्षा देना। विद्या का आलय है ना, तो शिक्षा देना। वो नियम कानून बनाएगा, ठीक है। अगर बच्चों के बीच में कोई झगड़ा होगा उसको वो देखेगा, वो बच्चों को ट्रेनिंग देगा, टीचर्स को ट्रेनिंग देगा, वो निगरानी करेगा उनकी। सेम टू सेम यहाँ पर भी है। विश्व व्यापार संगठन का पहला काम होता है जो भी समझौते हमने बनाए हैं, जैसे कि गैट बनाया हुआ है, गैट समझौता है, तो गैट समझौते को सही तरीके से लागू किया जाए, या ट्रिप्स बनाया गया है बौद्धिक संपदाओं को लेकर के, आगे बात करेंगे इन पर, तो उसको लागू करना। दूसरा, और सुधार करने के लिए मंच का काम करना, मतलब वहाँ पर बैठ करके चर्चा हो सके, इसलिए वो सम्मेलन करते हैं अपने, उन सम्मेलनों में वो चर्चाएं करते हैं। अगर दो देशों में कोई विवाद है, मान लीजिए भारत और अमेरिका के बीच में दवाइयों की जो लाइसेंसिंग है, अनिवार्य लाइसेंसिंग, उसको लेकर विवाद है, तो ये बैठेगा, बोलेगा कि आओ हमारे साथ बैठो, हम चर्चा करेंगे, फिर उसको सुलझाएंगे, लड़ाई झगड़ा नहीं करेंगे ना, विवादों को संभालना है। फिर क्या होता है कि जो देश व्यापार में पिछड़े हुए हैं या जिनके पास उन्नत तकनीक नहीं है, क्योंकि व्यापार बराबरी का तो तभी होगा ना जब बनाने वाले बराबर होंगे। अब विकसित देश आगे बढ़ चुके हैं, विकासशील देश पीछे हैं, तो विकसित देशों को तकनीकी सहायता और प्रशिक्षण भी देता है ताकि वे भी उन प्रथाओं को अपना सकें जिनसे विकसित देशों के पास अच्छे व्यापार की संभावनाएं होती है। इसी के साथ किसी देश ने अपने देश में कैसी नीतियां बनाई है उनकी निगरानी करता है, कहीं वो गड़बड़ तो नहीं है, कहीं उनकी वजह से व्यापार की हानि तो नहीं हो रही है, ये सारा देखा जाता है। और इसके अलावा जो बाकी छोटे-मोटे संगठन हैं, अंतर्राष्ट्रीय संगठन, जैसे क्षेत्रीय कोई व्यापार समझौता हो गया, ठीक है, या फिर जैसे बौद्धिक संपदा संगठन है, ऐसे संगठन या संयुक्त राष्ट्र है, उनके साथ में सहयोग करना व्यापार के मामले में, ये सारे विश्व व्यापार संगठन के काम हो गए। अब आपको ये टफ दिख रहे होंगे, लेकिन दोस्तों इतने टफ भी नहीं है। हमें पता है व्यापार संगठन की हम बात कर रहे हैं तो व्यापार के नियम बनाना, बातचीत का मंच के रूप में काम करना, विवाद होते हैं तो उन विवादों को सुलझाना, ट्रे-, ट्रेनिंग देना, कितना सिंपल तरीके से आपको चीज़ें याद करनी है उस पर ध्यान दीजिए। आप, आपको रटना नहीं है, आपको बहुत बहुत आराम से चीज़ों को समझना है और दो तीन बार आप इन्हें पढ़ेंगे आपको ये चीज़ें याद हो जाएगी। मुख्य परीक्षा में आपके पास शब्द होने चाहिए ताकि आप उनसे एक पूरा उत्तर बना सकें।
अब हम बात कर लेते हैं गैट की। मान लीजिए पूछ लिया कि टैरिफ और व्यापार पर सामान्य समझौता क्या है, तो देखिए सबसे पहला समझौता है ये जो 1948 में आया। तो एक बहुराष्ट्रीय व्यापार संधि है, ये संगठन नहीं है, मैंने पहले भी आपको बताया ये क्या है, एक संधि है, ठीक है, ये संगठन नहीं है। इस संधि को लागू करने का उद्देश्य था, जो उस समय क्या था कि वस्तु व्यापार ज्यादा था, ठीक है, वस्तुएं एक दूसरी जगह से दूसरी जगह जाती थी, तो वस्तुओं पर और वस्तुओं का जो व्यापार है उस पर जो भी टैरिफ्स है उनको कम करने के लिए इसे बनाया गया। 1 जनवरी 1948 को यह आया, जबकि हस्ताक्षर हुए थे 30 अक्टूबर 1947 को। इसके बाद में मैंने जैसा बताया 1947 से लेकर के उन्नीस सौ पचानवे तक 9 दौर की वैश्विक व्यापार वार्ताओं को जो है एक श्रृंखला हमने इसमें आयोजित की, और उस दौरान नौ दौर की नहीं केवल आठ दौर की मानेंगे, क्योंकि नौवां दौर दोहा दौर को बोला जाता है जो बाद में लागू हुआ है इसके बनने के बाद में, ठीक है। और 1 जनवरी उन्नीस सौ पचानवे को तक ये रहा, कौन सा, गैट। अच्छा, गैट खत्म नहीं हुआ है। जब विश्व व्यापार संगठन की स्थापना हुई तो ये गेट का पहला जो गैट है ना, इसको इसका पहला समझौता बना दिया गया। तो उन्नीस सौ चौरानवे में एक और नया गेट प्रतिस्थापित किया गया और इसको विश्व व्यापार संगठन का पहला समझौता बना दिया एनेक्सर 1 में, ठीक है। एनेक्सर वन ए में जो है ये पहले समझौते के रूप में अभी है। मतलब गेट को समाप्त नहीं किया गया है, बल्कि गेट को चूंकि संधि थी तो संगठन हमने अलग बनाया, लेकिन उस संगठन के ही एक समझौते का रूप गेट को हमने फिर दे दिया कि वस्तुओं में जो भी व्यापार होगा वो इस समझौते गेट 1994 से क्या होगा, प्रशासित किया जाएगा। तो गैट की कल्पना कब की थी मैंने बता दिया आपको पहले ही कि एक व्यापार और रोजगार पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन हुआ था यूएनसीटीई, ठीक है, और उसी में हमने गैट की बात की थी। तो पहले जो ब्रेटन वुड में आईटीओ बनाना चाहते थे उसकी जगह पर हमने गैट बना दिया, ठीक है। और फिर हमने कोशिश की कि इसको लगातार हम आगे सुधारते रहें, उसके लिए हमने बहुत से दौर की वार्ताएं की। उद्देश्य मैंने बता ही दिया आपको कि टैरिफ या कोटा जैसी कोई भी प्रणालियां हैं उनको कम करना। कोटा प्रणाली क्या होती है ये मैं आपको IMF में पहले ही समझा चुका हूँ, कोटा किसे बोलते हैं, ठीक है। चलिए, अच्छा, IMF की कोटा प्रणाली एक अलग है, लेकिन कोटा मतलब होता है कि आरक्षित कर देना किसी भी व्यापार में कि नहीं ये व्यापार जो है ये हमारे राज्य की सरकार के द्वारा ही किया जाएगा या इतना सा ही व्यापार आप कर सकते हैं, इस तरह से कोटा स्थापित कर दिया जाता है। फिर आता है उरुग्वे दौर। तो उरुग्वे दौर भी मैंने समझा दिया आपको कि बहुत से व्यापार के दौर, बातों के दौर चले हैं लगातार सुधार के लिए। तो गैट में सुधार के लिए एक आठवां दौर चला उन्नीस सौ छियासी से लेकर उन्नीस सौ तिरानवे तक, ठीक है। इसी दौर में 1994 में आपके विश्व व्यापार संगठन की बात की मराकेश में, और ये एक अभिन्न अंग रहा है WTO समझौतों का, कौन सा, गैट। तो गैट की उरुग्वे दौर की वार्ताएं उन्नीस सौ छियासी से चौरानवे के बीच की है। इसमें क्या-क्या बातें की गई, कृषि सब्सिडी को कम करना, तो खेती पर जो सब्सिडी दी जाती है जिससे कई बार व्यापार बिगड़ता है, ठीक है, उसको कम करना, विदेशी निवेश पर प्रतिबंध हटाना। कई देश क्या करते हैं कि अगर आपको हमारे जैसे मान लीजिए बोलते हैं कि दूरसंचार क्षेत्र में आपको अगर इन्वेस्टमेंट करना है तो आप केवल 49 परसेंट तक ही इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं विदेशी, बाकी इक्यावन परसेंट जो है देसी होना चाहिए। जैसे भारत में देखा ना आप, जैसे हम खोल रहे हैं हमारे व्यापार को, हमने कई जगह 74 परसेंट तक जो है इन्वेस्टमेंट को अनुमति दी है, कुछ में तो हमने 100 प्रतिशत भी इन्वेस्टमेंट को अनुमति दी है। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की काम करना। बैंकिंग और बीमा सेवाओं में व्यापार खोलने की प्रक्रिया। पहले बैंक क्या होते थे, राष्ट्रीयकृत होते थे, अब क्या है, जैसे आज आप देखते हैं विदेशी बैंक भी हमारे यहाँ पर काम कर रहे हैं। और बौद्धिक संपदा से जुड़े मुद्दों को निपटने के लिए कोड तैयार करना, ये सारे काम इस उरुग्वे दौर में हुए। तो बेसिक छोटी छोटी चीजें हैं जिन पर आपको ध्यान देना है। क्लियर है? आगे बढ़ता हूँ। अच्छा, मेरी स्पीड अगर ज़्यादा हो तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं WTO का संगठन कैसा है, WTO दिखाई कैसा देता है। तो मैंने आपको पहले World Bank के बारे में भी बात की, ठीक है, फिर मैंने आपको IMF के बारे में भी बात की। तो हमने देखा कि World Bank में आपके गवर्नर्स जो हैं वो मिलकर के सम्मेलन करते हैं अलग-अलग देशों के, ठीक है। और IMF में भी सेम टू सेम वही ढांचा है। फिर IMF में कार्यकारी काउंसिल होती है नीचे, फिर दो समितियां उसकी अलग से है। सब बातों पर हमने चर्चा वहाँ पर की है। WTO के संगठन की बात करें तो इसमें सबसे ऊपरी निकाय होता है मंत्री स्तरीय सम्मेलन, ठीक है। तो विभिन्न देशों के मंत्री बैठ करके, जो इसके एक सौ चौंसठ देश हैं, ठीक है, उनके मंत्री बैठ करके चर्चा करते हैं और इस चर्चा के दौरान विभिन्न मुद्दों को बातचीत के माध्यम से सुलझाने का प्रयास किया जाता है। <clears throat> इस मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस के नीचे होती है एक जनरल काउंसिल, सामान्य परिषद जिसको हम बोलते हैं। ये सामान्य परिषद अलग-अलग काम करती है, ठीक है। जैसे कि कई बार ये जब भी जो व्यापार की नीतियों की समीक्षा होती है तो उस निकाय के रूप में भी काम करती है। यही होता है, जनरल काउंसिल के सदस्य ही इस रूप में बैठते हैं। या फिर कहीं पर कोई विवाद से जुड़ा हुआ सेटलमेंट हो रहा हो, विवाद निपटान निकाय के रूप में भी ये काम करता है। तो जनरल काउंसिल दो अलग-अलग रूपों में कई बार काम करती है। इस जनरल काउंसिल के नीचे चार काउंसिल्स होती है। पहली होती है वस्तुओं के व्यापार वाली जो काउंसिल है वो, दूसरी होती है ट्रिप्स मतलब बौद्धिक संपदा अधिकार वाली काउंसिल, तीसरी होती है सेवा व्यापार में होने वाली काउंसिल, सेवा व्यापार मैंने समझा दिया आपको, और चौथी होती है विवादों के जो मुद्दे हैं व्यापार के, उनसे जुड़ी काउंसिल। ये चार काउंसिल इसके नीचे होती है, ठीक है। और ये जनरल काउंसिल के अंतर्गत सीधी कुछ कमेटीज़ भी आती हैं, बहुत सी लिस्ट है बड़ी सारी, इनको याद नहीं करना है, आपको ध्यान रखना है कि कुछ कमेटियां भी इसके नीचे आती है, ठीक है। इसके अलावा कुछ होते हैं आपके प्लूरीलेटरल। तो दो शब्द आते हैं, एक होता है मल्टीलेटरल, ठीक है, sorry L A T E R A L, multilateral, और एक होता है प्लूरीलेटरल।
अंतर क्या है ये समझ लीजिए आप। जब मल्टीलेटरल की बात करते हैं तो मल्टीलेटरल मतलब जैसे WTO खुद एक मल्टीलेटरल संस्थान है, ठीक है, तो उसमें क्या होता है, वो चीज़ सब पर बाध्य हो जाती है एक तरह से। जैसे गैट समझौता जो है, अब कोई भी सदस्य बनेगा ना तो उस पर सब पे बाध्य होगा, तो गैट एक मल्टीलेटरल समझौता हो गया, मल्टीलेटरल संधि हो गई, ठीक है। ट्रिप्स एक मल्टीलेटरल संधि हो गई, सबको मानना पड़ेगा। लेकिन क्या होगा, कई बार कुछ देश मिलकर के किसी टॉपिक पर एक समझौता कर लेते हैं, जैसे एक में से हो सकता है अट्ठाईस देशों ने मिलकर के एक समझौता कर लिया, किस पर, ट्रेड इन सिविल एयरक्राफ्ट पर, ठीक है। तो इसको हम बोलेंगे प्लूरिलेटरल, और ये बाध्य नहीं है, ठीक है, इसकी बाध्यता नहीं है कि सारे देश इसमें शामिल हो, तो जो होना चाहते हैं ये उन्हीं पर बाध्य होगा, वही इसमें सम्मिलित होंगे, बाकी को सम्मिलित होने की कोई जबरदस्ती नहीं है। बस इतना सा ही अंतर है मल्टीलेटरल और प्लूरिलेटरल में, ये ध्यान आपको रखना है। तो कुछ प्लूरिलेटरल भी इसके समझौते होते हैं। ये क्लियर हो गया, ये इसका संगठन है। थोड़ा सा डिटेल में हम वापस से देख लेते हैं। मंत्रिस्तरीय सम्मेलन, मंत्रिस्तरीय सम्मेलन सर्वोच्च निकाय है और इसमें ज़्यादातर जो वाणिज्य मंत्री होते हैं ना, वो वाणिज्य मंत्री इसके अंतर्गत सम्मिलित होते हैं, ठीक है। तो वाणिज्य मंत्रियों की बैठक इसको हम कहते हैं। दो साल में, हर साल में होगी दो बार, दो बार बैठेंगे छह महीने में, और उस समय बात करेंगे कि कैसे कौन से टैरिफ हमको कम करने हैं, कौन से बढ़ाने हैं, इस तरह की सारी बातें। इसके नीचे परिषदें हैं, सारा मैं बता चुका हूं। एमसी के नाम से इसको जाना जाता है, मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस है तो एमसी। अब जैसे एमसी ट्वेल्व हुई जून 2022 में जिनेवा स्विट्जरलैंड में, ठीक है, 2023 में कोई बैठक नहीं हुई। एमसी थर्टीन अबू धाबी में संयुक्त अरब अमीरात में 26 से 29 फरवरी 2024 को प्रस्तावित है, ठीक है। इसके अलावा और भी हैं, तो मैंने दो तीन आपको दे दी हैं, आपको याद खुद को ही करना पड़ेगा, मैं इनको रिपीट करूँ कोई मतलब नहीं है। इसके नीचे जनरल काउंसिल, ये भी मैं समझा चुका हूँ। जनरल काउंसिल जो है ये सर्वोच्च निर्णय लेने वाली संस्था है, ठीक है, और एमसी के नीचे काम करती है, मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस के नीचे। इसमें कौन होते हैं ज्यादातर, राजदूत। तो देखो एमसी में होते हैं हमारे वाणिज्य मंत्री, जैसे कि पीयूष गोयल जो है हमारे, उन्होंने भाग लिया अभी। और यहाँ पर होता है एक राजदूत नियुक्त किया जाता है, जो ज्यादातर हमारे जो बड़े अधिकारी हैं जो फॉरेन सर्विसेज के, उनको यहाँ पर हम नियुक्त करते हैं, वो WTO में अपने पद पर काम करते हैं और वही इन बैठकों में भाग लेते हैं। अध्यक्ष जो है वो किसी न किसी एक देश के राजदूत को बनाया जाता है, जैसे कि वर्तमान में बोत्सवाना के अथालिया लेसिबा मोलोकेम कोमे जो है वो अध्यक्ष हैं। क्लियर है। जनरल काउंसिल अलग अलग रूपों में काम करती है, मैंने आपको बताया ऊपर तीन चार रूप हैं, जैसे कि आ, ये काम करती है आपके general council meeting as trade policy review body या फिर डिस्प्यूट सेटलमेंट बॉडी, इसके रूप में भी ये काम करती है। क्लियर। अब बात करते हैं सदस्यता कैसे होती है, कोई भी सदस्य कैसे बनेगा। मैंने आपको पीछे बताया था कि जैसे World Bank का सदस्य बनना है तो पहले IMF का बनना पड़ेगा, ठीक है, तभी जाकर के आप इधर आ सकते हो। यहां पर ऐसा नहीं है। यहां पर क्या होता है कि मान लो कोई देश बोलता है कि मैं सदस्य बनना चाहता हूं, वो बोल दिया, वो आएगा यहां पर अपना एप्लीकेशन देगा। उसके बाद में क्या होगा कि एक वर्किंग काउंसिल बनाई जाएगी, ठीक है। क्या करेंगे, एक कार्यकारी पार्टी बनेगी, ठीक है, WTO की पूरी, जिसमें कुछ देश होंगे, वो मिलकर के उस देश से बातचीत करेंगे और जब वो पूरी शर्तों को मान लेगा तब जाकर के उसको सदस्य बना लिया जाएगा।
ठीक है, तो देखो कुछ अधिकार मिलते हैं WTO सदस्यता लेने से, तो कुछ दायित्व भी बनते हैं। आपको अपनी नीतियों में बदलाव करना पड़ता है। मतलब आप अभी तक जो अपने कृषि या व्यापार पर जो भी समझौते अपने लागू कर रहे थे, जो भी तरीके, उनको आपको बदलना पड़ेगा। ये WTO सदस्यता का मूल है। सदस्य कितने हैं मैंने बता दिया, एक सौ चौंसठ सदस्य वर्तमान में हैं। पच्चीस पर्यवेक्षक सरकारें हैं, वो देखती हैं अभी तक, लेकिन वो सदस्य नहीं है। अंतिम सदस्यों में देखें तो अफगानिस्तान एक सौ चौंसठवां सदस्य बना जुलाई दो हज़ार सोलह में। तो ये एक फैक्ट है जो आपको याद रखना चाहिए। जैसा मैंने आपको बताया, सदस्य होने के लिए कोई स्वतंत्र राज्य होना जरूरी नहीं है। जैसे हांगकांग, ताइवान, ये स्वतंत्र नहीं है, ये चाइना का इन पर अभी भी प्रभुत्व है, तो उस हिसाब से फिर भी ये क्या है कि सदस्य हैं। क्यों? क्योंकि ये पूर्ण स्वायत्तता रखते हैं अपने वाणिज्यिक संबंधों के संचालन में। ठीक है, क्लियर है। अब हम बात करते हैं सिद्धांतों की कि कौन से सिद्धांतों पे WTO व्यापार प्रणाली काम करती है। पूछ लेगा आपसे कि ये सिद्धांत क्या है, इस सिद्धांत में क्या किया जाता है, ये सारी चीजें। तो पहला सिद्धांत है गैर भेदभाव। मतलब कोई भी देश दूसरे देश के साथ जो सदस्य है WTO का, उससे भेदभाव नहीं करेगा। और इसको हम दो फॉर्मूलाज में देखते हैं। पहला फॉर्मूला जो है वो है हमारा एमएफएन का, एमएफएन मोस्ट फेवर्ड नेशन या सर्वाधिक पसंदीदा राष्ट्र। डिटेल में समझाऊंगा अभी। और दूसरा जो है इसमें वो है राष्ट्रीय उपचार या नेशनल ट्रीटमेंट। बहुत सिंपल चीजें हैं, पढ़ते ही समझ में समझ जाओगे आप, और यहां से दो नंबर का प्रश्न बनने की संभावनाएं बनती है। तो पहला तो ये कहता है कि कोई एक देश अपने व्यापारिक साझेदारों से भेदभाव नहीं करेगा। मतलब एक देश से जो व्यवहार कर रहा है दूसरे से भी वैसा ही करेगा। एक पे अगर पांच परसेंट का शुल्क लगा रहा है तो दूसरे पे भी पांच लगाएगा, यानी कि सात लगा लेना, बराबर लगेगा। तो अगर किसी देश को तुमने एमएफएन का दर्जा दे रखा है तो उस देश को तुम बराबर जितने भी एमएफएन के दर्जे वाले देश हैं उन सबको एक जैसा व्यवहार करोगे। ठीक है। दूसरा है राष्ट्रीय उपचार, मतलब कि आप अपने उत्पादों में, मतलब मेरे यहां पैदा होने वाला गेहूं और विदेश में कोई देश जो मेरे साथ में WTO का सदस्य है उसमें पैदा होने वाले गेहूं में कोई भेदभाव नहीं होगा। मतलब ये नहीं है कि मैं उसके लिए अलग नियम लगाऊं, मेरे लिए अलग नियम लगाऊं, नहीं। हमारे उत्पाद या हमारे नागरिकों के लिए जो हमने प्रावधान रखे हैं, जो शुल्क हम उनके लिए लगा रहे हैं, जैसे कोई चीज कोई मार्केट में खरीदने जा रहा है तो ऐसा नहीं है कि विदेश से आने वाले व्यक्ति को ज्यादा महंगा दिया जाए, नहीं, वो भी उतने में ही दिया जाएगा। ये नेशनल ट्रीटमेंट हम इसको बोलते हैं। ठीक है, तो आगे अब इस पे और डिटेल में चर्चा करेंगे। दूसरा सिद्धांत है मुक्त व्यापार का सिद्धांत। ये कहता है कि जो भी बाधाएं व्यापार में उनको धीरे धीरे बातचीत करते हुए कम करना। ये काम हमने किया है वार्ताओं के दौरों के माध्यम से, और वर्तमान में नौवां दौर चल रहा है दोहा विकास एजेंडा के रूप में। वैसे तो दो हज़ार पाँच में ये समाप्त होना था लेकिन नहीं हुआ, अभी भी चल रहा है। तो लगातार धीरे धीरे बातचीत से मुक्त व्यापार को बढ़ावा देना, पहला गैर भेदभाव हो गया, दूसरा मुक्त व्यापार। तीसरा है पूर्वानुमेयता, ठीक है, या प्रेडिक्टेबिलिटी। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि पारदर्शिता बनाते हुए और कुछ नियमों को लागू करते हुए जो है एक पूर्वानुमेयता या प्रेडिक्टेबिलिटी स्थापित की जाए कि क्या आने वाले समय में व्यापार की स्थिति हो सकती है। ठीक है, पारदर्शी रखा जाए व्यापार को कुल मिलाकर के। तो कोई भी कंपनी, कोई भी देश या कोई भी निवेशक जो है वो मनमाने ढंग से चीजों को नहीं बढ़ा पाए। जो नियम बनाए गए हैं उन्हीं के अनुरूप चीजें निर्धारित होनी चाहिए। इसके अलावा उनको अपने मार्केट को और देशों के लिए खोलना पड़ेगा, ये भी बाध्यता है। ऐसा नहीं कि आपने आ, अपना खुद का एकाधिकार स्थापित कर रखा हो उस चीज में, नहीं। तो कोटा प्रणालियों को खत्म करना, ठीक है, और पारदर्शिता व्यापार को बढ़ावा देना, ये पूर्वानुमेयता के अंतर्गत आता है। तीसरा है अधिक प्रतिस्पर्धा को बढ़ाना, ठीक है। तो आप जैसे कोई सब्सिडी दे रहे हो बाजार हिस्सेदारी के लिए अपने अपने सदस्यों को, मान लीजिए आप आ, आपका आपके यहाँ पर घरेलू उत्पादन तो कम है, लेकिन आप फिर भी चाहते हो कि बाजार में हिस्सेदारी बढ़े, तो अमेरिका क्या करे कि गेहूं को बेचने के लिए अपने किसानों को ज़्यादा लाभ देने के लिए बोलता है कि तुम अगर एक किलो गेहूं बेचोगे तो मैं दो रुपये तुम्हें एक्स्ट्रा दूंगा मेरी तरफ से। तो ये अनुचित व्यापार प्रथा मानी जाती है। दूसरा डंपिंग, डंपिंग पर भी बात करेंगे। डंपिंग का मतलब होता है जानबूझ करके कम कीमत पर दूसरे देश में अपने माल को इकट्ठा कर देना। मतलब वहां पर पंद्रह रुपए में चीज बिक रही है, तुम चौदह रुपए में जबरदस्ती स्थापित कर दो, ताकि धीरे धीरे लोग तुमसे खरीदते जाएं, तो ये पंद्रह वाला बर्बाद हो जाएगा, और जिस दिन ये बर्बाद हो जाएगा उस दिन फिर तुम अकेले रह जाओगे, फिर तुम रेट बढ़ा करके इसको बीस में बेचो। ये वाला डंपिंग का काम नहीं होना चाहिए, इनको हतोत्साहित करना और गैर भेदभाव एमएफएन और जो आपका नेशनल ट्रीटमेंट है इनको लागू करना ढंग से, ये अधिक प्रतिस्पर्धी बनाने के सिद्धांत के मूल आधार है। और पांचवा है विकास और आर्थिक सुधार, मतलब विकासशील देशों को आगे बढ़ाना, अल्प विकसित देशों को विशेष रूप से आगे बढ़ाने के लिए काम करना। तो ये पांच सिद्धांतों पर WTO के पूरी व्यापार प्रणाली को स्थापित किया गया, ऐसा ही कहते हैं। एक्चुअल में क्या होता है ये अलग बातें हैं, लेकिन ये इसके सिद्धांत हैं जो आपको याद करने हैं, क्योंकि हमें वही करना है जो लिखा हुआ है। चलिए अब कुछ चीजें देख लेते हैं, जैसे कि सर्वाधिक पसंदीदा राष्ट्र या एमएफएन क्या है। मैंने वैसे तो समझा दिया कि अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में एक देश दूसरे देश को बराबर की स्थिति दे, बराबर का व्यवहार करे बिना भेदभाव के, ठीक है। तो मुक्त व्यापार को बढ़ावा देने के लिए और गैर भेदभाव को बढ़ाने के लिए दोनों चीजें आ गई ना, मुक्त व्यापार में भी, गैर भेदभाव में भी और अधिक प्रतिस्पर्धी, तीनों बनाने के लिए एमएफएन दिया जाता है। लेकिन एमएफएन का एक अपवाद है, उनको बोलते हैं तरजीही व्यापार या प्रेफरेंशियल ट्रेड, प्रेफरेंस देते हुए ट्रेड करना। तो क्या होता है कि कुछ विका-, विकसित देश जो है ना, वो क्या कर सकते हैं, किसी विकासशील देश को कुछ कम शुल्कों के साथ में सुविधा दे सकते हैं। तो कुछ जैसे मान लीजिए, अ, मैं जैसे मान लीजिए बड़ा देश है कोई, अब छोटा कोई देश है उसके पास में, अ, कुछ चीज़ें की शॉर्टेज है या फिर वो इतने शुल्क जो है उनको अपने ऊपर भारित नहीं कर सकता है क्योंकि उससे उसका व्यापार महंगा हो जाता है। तो क्या कर सकते हैं उसको आगे बढ़ाने के लिए, तो बड़ा भाई छोटे भाई को आगे बढ़ाने के लिए प्रेफरेंस दे सकता है, लेकिन बराबर के देश जो है वो नहीं करेंगे, बड़ा भाई छोटे भाई के लिए कर सकता है। इस तरह की बात आप मान के चले। तो विकसित देश विकासशील देशों को कोई छूट दे दे, या फिर क्षेत्रीय मुक्त व्यापार समझौते होते हैं, रीजनल ट्रेड एग्रीमेंट्स जैसे होते हैं, ठीक है, जैसे प्रशांत महासागर में जो पैसिफिक ट्रेड एग्रीमेंट है, ठीक है, इस तरह की चीज़ें, या हिंद महासागर क्षेत्र में आपने कोई ट्रेड एग्रीमेंट कर लिया, आसियान देशों ने कोई ट्रेड एग्रीमेंट कर लिया, तो वहां पर वो क्या कर सकते हैं, उस एग्रीमेंट के जो देश हैं उनको एक विशेष छूट या मुक्त व्यापार की सुविधा दे सकते हैं। ये अपवाद हैं एमएफएन कैटेगरी के। हालांकि एमएफएन जरूरी नहीं है कि सभी देशों को मिले, आप इसको रद्द भी कर सकते हैं किसी विशेष परिस्थिति में, जैसे कि राष्ट्रीय सुरक्षा। अब जैसे मान लो पाकिस्तान ने भारत पर हमला कर दिया 2019 में पुलवामा में, तो भारत ने क्या किया, एमएफएन का दर्जा वापस ले लिया। मतलब अब हम चाहें तो अब पाकिस्तान के व्यापार को ठप करने के लिए हम ज़्यादा भी चार्जेस लगा सकते हैं, ठीक है, तो ये हो गया। इसी तरह अभी जैसे रूस ने यूक्रेन पर आक्रमण किया तो जो जी सेवन देश थे, जी एट होते थे पहले, लेकिन रूस खुद हट गया तो जी सेवन बच गए, तो जी सेवन संगठन ने एमएफएन का दर्जा वापस ले लिया। किससे? रूस से। तो इस तरह से वापस लिया जा सकता है। अनुच्छेद 21 है WTO का, उसमें ये राष्ट्रीय सुरक्षा का मुद्दा होते हुए इस तरह से लिया जा सकता है वापस बिना बताए। राष्ट्रीय उपचार मैंने समझा दिया आपको कि जो लाभ आप अपने नागरिकों को दे रहे हैं वही लाभ आप बाकी देशों के नागरिकों को देंगे जब वो आपके वहां पर घूमने आए या फिर वो रहते हो यहाँ पर काम करते हो, जो भी है, ठीक है। दूसरा, आपके स्थानीय रूप से उत्पादित वस्तुओं को और बाहर से आयात होने वाली वस्तुओं के साथ भी समान व्यवहार हो। ये नहीं कि आप उनको तो आगे वाली ब्रांच पर रख दें और बाकी को पीछे डब्बे में रख दें, वो वाला काम नहीं होना चाहिए। दोनों के साथ बराबर का व्यवहार होना चाहिए, ठीक है। तो ये दोनों ही अवधारणाएं जो है महत्वपूर्ण हैं और WTO के जितने भी कानून हैं उन सभी में ये लागू है। ये कानून कौन से हैं, ये हम आगे बात करेंगे। चलिए अब बात करते हैं दोहा दौर की। मैंने आपको बताया उरुग्वे दौर भी समझा दिया, मैंने आपको मराकेश समझौते की बात कर ली। दोहा दौर क्या है? तो विश्व व्यापार संगठन बनने के बाद फिर से हमने नौवें दौर की बात शुरू की दोहा दौर के नाम से। तो कतर दोहा में नवंबर 2001 में शुरू हुआ था। चौथा मंत्री स्तरीय सम्मेलन था उस साल, एमसी जिसको हम बोल रहे हैं ना, मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस, ठीक है, उसमें क्या था, इसकी शुरुआत की गई और बोला कि अब हम थोड़ा सा, पहले तो क्या था कि बाजार या में वस्तुओं के व्यापार पर ही ज्यादा बातें हो रही थी, लेकिन अब हमको बातें करनी थी और मुद्दों पर, खास करके ट्रेड इन सर्विसेज पर, ठीक है, जिसके लिए हमने एक गैट्स नामक समझौता बनाया, आगे चर्चा करेंगे, और या फिर TRIPS, trade related aspects aspects of intellectual property rights, इन दोनों पर बातचीत करना हमने शुरू किया।
ठीक है, तो जैसे दोहा से पहले भी कृषि सेवा और बौद्धिक संपदा पर बातचीत शुरू हुई। दोहा विकास एजेंडा हमने लॉन्च कर दिया 2001 में। फिर उसके बाद में हमने इसमें बहुत सी बातें की, जैसे कि कैनकन, कैनकुन का जो सम्मेलन हुआ वहाँ पर बातचीत हुई, कोई समझौता नहीं हुआ। 2004 में एक फ्रेमवर्क बनाया। 2005 में हांगकांग के समझौते में हमने बातचीत की। फिर 2008 में हमने जुलाई में और बात की, कुछ मतभेद कम किए। 2008 में कृषि और गैर कृषि उत्पादों में कुछ मसौदों पर बात की। और 2013 में एक बाली पैकेज हमने लॉन्च किया। तो बाली में जो इंडोनेशिया में जो समझौता हुआ उसमें हमने ये कहा कि जो किसान विकासशील देशों के हैं कृषि क्षेत्र में, तो उनको कुछ रियायतें देने की बातें यहाँ पर की गई। और फिर 2015 में खास करके अफ्रीका और बाकी जो पिछड़े देश हैं उनके लिए हमने नैरोबी पैकेज की घोषणा भी इसमें की। ये कुछ नाम है आपको याद होनी चाहिए, सारे के सारे दोहा दौर से जुड़े हुए बातें हैं। इस पूरी चर्चा के दौरान तीन मुद्दे बहुत इंपॉर्टेंट सामने आए। पहला है खेती या कृषि का मुद्दा। तो क्या है कि विकासशील देशों के लिए कृषि आज भी बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि इनकी बड़ी आबादी कृषि पर निर्भर करती है और इसीलिए ये कृषि में क्या करते हैं, कुछ मदद देने की कोशिश करते हैं किसानों को। भारत को ही देख लो आप, अब हमारे यहाँ पर कितनी ज़्यादा छूट दी जाती है, खाद को लेकर के देख लीजिए, बीज को लेकर के देख लीजिए, सिंचाई को लेकर के देख लीजिए, ठीक है। तो ये जो भी हम छूट देते हैं क्यों देते हैं, तो ये आजीविका का साधन है भैया। आप खेती को अगर आप इनका व्यापार अगर सही नहीं हो पाएगा, इनको उचित मूल्य नहीं मिलेगा तो ये बर्बाद हो जाएंगे। इसलिए विकासशील देशों ने कृषि के मुद्दे को प्रमुखता से यहाँ पर बात की। तो इसने कहा कि यूरोपीय संघ और ब्राजील और भारत जैसे जो देश हैं उन्होंने संयुक्त राज्य अमेरिका से कृषि के लिए व्यापार विकृत घरेलू समर्थन को कम करने के लिए और ज्यादा उदार प्रस्ताव की मांग की। इसको आपकी लाइन समझ में नहीं आएगी, मुझे पता है, मैं समझाता हूँ। क्या है कि अभी कुछ सब्सिडियां मिलती हैं, हम उन पर बात करेंगे आगे किस तरह की सब्सिडियां हैं। तो उन सब्सिडियों की मात्रा भी बहुत कम है। जैसे कि अंबर बॉक्स सब्सिडी एक होती है, तो खाद बीज और इनके लिए जो सब्सिडी है वो निर्धारित है कि विकासशील देश अपने कुल उत्पादन का 10% जो है मदद कर सकते हैं किसानों को। मतलब 100 रुपये का अगर हम उत्पादन कर रहे हैं तो 10 रुपये की छूट आप दे सकते हो किसानों को अलग अलग चीज़ों में। लेकिन ये देश बोलते हैं कि भैया तुम विकसित हो चुके हो संयुक्त राज्य अमेरिका, तुम्हारे यहाँ पर बड़े बड़े खेत हैं, तुम्हारे मशीनों से खेती हो रही है, ठीक है, तो तुम्हारे कोई फर्क नहीं पड़ रहा, लेकिन हमारी जनता तो बड़ी सारी जनता इस पर निर्भर करती है, ठीक है, इसलिए हम चाहते हैं कि तुम जो है इस 10% की सीमा को बढ़ाओ, हमको और छूट चाहिए। तो उदार प्रस्ताव की मांग की गई, ठीक है, क्लियर है कृषि में। दूसरा, दवाओं की अनिवार्य लाइसेंसिंग। अब क्या होता है कि ज्यादातर रिसर्च बड़े देशों में होता है, वो क्या करते हैं कि जो बौद्धिक संपदा अधिकार है खासकर दवाओं के, क्योंकि स्वास्थ्य एक बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा है, गरीब से गरीब व्यक्ति को भी स्वास्थ्य सुविधा मिलनी चाहिए, हम एसडीजी में भी पढ़ते हैं इस चीज़ को, ठीक है, बहुत महत्वपूर्ण रूप से एसडीजी में स्वास्थ्य को प्रमुखता से रखा गया है, ठीक है। हमारे तो दवाओं में क्या होता है, 20 साल का पेटेंट ले लिया, 20 साल का पेटेंट लेने के बाद में क्या करते हैं वो, जैसे ही पूरा होने वाला होता है फिर से क्या करेंगे, कुछ बदलाव करके और एक बार फिर से उसका लाइसेंस ले लेंगे अगले 20 साल के लिए। इसको बोलते हैं अनिवार्य लाइसेंस, मतलब एक, एक तरह से आपने परमानेंट लाइसेंसिंग ले ली, आप बार बार क्या करेंगे, अनिवार्य लाइसेंसिंग कराते जाएंगे, ठीक है। अ, मतलब आप बार बार उसको नहीं, एवरग्रीनिंग बोलते हैं उसको, लाइसेंस की एवरग्रीनिंग। तो आप क्या करेंगे, हर बार उस दवाई का फायदा उठाते जाएंगे। लेकिन इसने बोला कि दवाओं की अनिवार्य लाइसेंसिंग में कि भैया हम चाहते हैं कि कोई ऐसी दवा जो लोगों के जीवन के लिए जरूरी है, उसके लिए हम पेटेंट मालिक की सहमति के बिना उसे उत्पादन कर सके, जिसको बोलते हैं जैसे जेनेरिक दवा जिसको हम बोलते हैं ना, तो जेनेरिक दवाओं को बढ़ावा देने की बात इसमें की गई है ताकि लोगों को स्वास्थ्य सुविधाएं दी जा सके। अब जैसे भारत में कैंसर की दवाओं का मुद्दा कई बार आया, ठीक है, तो 2012 में नेटको फार्मा जो लीवर और किडनी कैंसर की दवा बनाता है, ठीक है, तो उसके लिए हमने जेनेरिक दवा निर्माण के लिए अनिवार्य लाइसेंस प्रदान कर दिया। मतलब हमने कंपलसरी लाइसेंसिंग की, जो एवरग्रीनिंग है उसको रोकने के लिए और सस्ती दवाएं उपलब्ध कराने, क्योंकि वो दवा बहुत महंगी बेच रही है कंपनी, तो हमने उसको जानबूझ करके नेक्सावर कंपनी को हमारे यहाँ पर क्या किया, कहा कि तुम जेनेरिक रूप से निर्माण कर सकते हो, हमने तुम्हें लाइसेंस दे दिया। अब इसका विरोध कौन करेगा, अमेरिका की, नहीं भैया हमारी दवाई का लाइसेंस क्यों दिया। तो फिर इस मुद्दे पर चर्चा हुई और दवाओं की अनिवार्य लाइसेंसिंग को मान्यता प्रदान की गई कि हाँ ऐसा किया जा सकता है सार्वजनिक स्वास्थ्य के लिए। फिर तीसरा है विशेष और विभेदक उपचार। तो WTO समझौते में जो भी प्रावधान होते हैं जो विकासशील देशों को विशेष अधिकार देते हैं, ठीक है, उनके लिए हम ये शब्द उपयोग करते हैं। मतलब हम क्या कर सकते हैं, भेदभाव कर सकते हैं। किन के लिए, विकासशील देशों के लिए, उनको कुछ विशेष मदद कर सकते हैं, विशेष हम उनको आ, कुछ छूट दे सकते हैं, इसको बोलते हैं विशेष और विभेदक उपचार। तो इस पर भी इसमें चर्चा की गई। तो तीन चीजें, सब्सिडी कृषि में, दवाओं की अनिवार्य लाइसेंसिंग और विशेष और विभेदक उपचार, ये तीन मुद्दों पर बातें की गई और इन पर कुछ सहमति भी की गई है। <clears throat> चलो आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं WTO के समझौतों पर। ज्यादातर WTO के समझौते आठवें दौर की उरुग्वे दौर की वार्ता में आए हैं, ठीक है, और लगभग 60 समझौते हैं, 550 पृष्ठों का पूरा का पूरा एग्रीमेंट यहाँ पर किया गया है। क्लियर? अब ये समझौते आप इस टेबल से आराम से समझ जाएंगे अगर आप थोड़ा सा ध्यान देंगे तो, तो आप फोकस हो जाइए, पूरी तरह से अलर्ट हो जाइए, मैं जो बताने जा रहा हूँ उन चीज़ों को। दरअसल पहला समझौता है जिसको बोलते हैं अम्ब्रेला एग्रीमेंट या छत्र समझौता। तो यह है उन्नीस सौ चौरानवे में जो मरा, मराकेश में समझौता हुआ है उसको हम बोलते हैं क्या, अम्ब्रेला समझौता, अंतिम अधिनियम इसको बोलते हैं। और इससे क्या हुआ है, WTO की स्थापना, इसको हम WTO समझौता भी कहते हैं। तो WTO समझौता सबसे बड़ा समझौता है जिसके नीचे बाकी सारे समझौते इसके आते हैं। इसको छत्र समझौता भी हम कहते हैं। इसके नीचे वाले समझौते व्यापार से जुड़े हुए हैं और इनको सभी को परिशिष्ट वन या एनेक्सचर वन में रखा गया है। व्यापार पर मल्टीलेटरल एग्रीमेंट्स ये सारे हैं।
तीन क्षेत्रों में हमने एनेक्सर वन को विभाजित किया है, annexure one A, one B, one C. तो व्यापार के जो अलग अलग क्षेत्र हैं, जैसे वस्तु और माल क्षेत्र जहां पर फिजिकल गुड्स जाती हैं, सेवा क्षेत्र जहां पर हम वर्चुअली चीजें देते हैं, डिलीवर करते हैं, जैसे सॉफ्टवेयर्स हो गए, ठीक है, और बाकी जितनी भी सेवाएं हम देते हैं, प्रबंधन से जुड़ी हुई सेवाएं, मैनेजमेंट से रिलेटेड सेवाएं, ठीक है, ये सारा आतिथ्य सेवाएं, ये सब। और तीसरा हो गया बौद्धिक संपदा अधिकार, ठीक है, जो हम दिखाई नहीं देते लेकिन जैसे पेंटिंग्स हो गई, चित्रकारी हो गई, लेखन हो गया, फिल्में हो गई, ये सारा बौद्धिक संपदाओं में आता है, ठीक है। तो ये तीन चीजें हैं, तीनों के लिए तीन अलग अलग समझौते हैं। एनेक्सर वन ए में जो माल वस्तु है उनके लिए गैट 1994 वाला समझौता भी लागू है। सेवाओं में व्यापार पर general agreement on trade in services लागू है और बौद्धिक संपदा अधिकार के लिए trade related aspects for intellectual property rights नाम से एक अलग समझौता है। तो तीन समझौते हमारे तीन अलग अलग चीजों को निर्धारित करते हैं। फिर हम नीचे आते हैं व्यापार के बाद में विवाद निपटान पर। जब व्यापार की बातें शुरू हो गई तो विवाद भी होंगे, तो विवादों को निपटाने के लिए परिशिष्ट दो में हमने एक डिस्प्यूट सेटलमेंट अंडरस्टैंडिंग बनाई है जिसको सब देश मानते हैं। ये हो जाता है तो उसके बाद हम पारदर्शिता की बात करते हैं। पारदर्शिता होगी नियमों को अच्छा बनाकर, तो परिशिष्ट तीन में हमने ट्रेड पॉलिसी रिव्यू मैकेनिज्म बनाया है। और फिर आ बात आती है हमारे मल्टी प्लूरिलेटरल ट्रेड एग्रीमेंट्स की, जो परिशिष्ट फोर में है। ये मैं आपको पहले भी पीछे उस पिक्चर में समझा चुका हूं, तो ये सेम टू सेम वही चीज़ है। तो आपको कोई WTO के समझौते पूछे ना तो आप इस तरह से वर्गीकरण करके बता सकते हैं पांच नंबर के क्वेश्चन में, ठीक है। अब हम एक महत्वपूर्ण समझौते पर बात करेंगे जिसको हम बोलते हैं कृषि पर समझौता। बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, बात करना जरूरी है, इस पर प्रश्न पूछे जाते हैं। कृषि पे समझौता, कृषि मुद्दा एक बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा है क्योंकि कृषि उत्पादन का आधार है। कृषि पर ही बहुत सी इंडस्ट्रीज आधारित हैं और कृषि कई लोगों के लिए जीविका का साधन है। तो कृषि से रिलेटेड जो भी मुद्दे हैं उन पर बात करना, उनमें पारदर्शिता लाना और बाजारों को एक जैसा बनाने का प्रयास इसमें किया जाता है। तीन स्तंभ इसके हैं, तीन पिलर्स। पहला है घरेलू समर्थन जो सब्सिडी के रूप में होता है, दूसरा है बाजार तक पहुंच प्रदान करना और तीसरा है निर्यात सब्सिडी। बाजार तक पहुंच मतलब बाजार को खोलना, और तीसरा है निर्यात सब्सिडी मतलब जब आप अपना सामान बेच रहे हैं तो देश आपकी क्या मदद कर रहा है। तो तीन पर हम बात करेंगे। पहले हम घरेलू समर्थन को देख लेते हैं। घरेलू समर्थन में घरेलू सब्सिडी सम्मिलित है और लगातार WTO का प्रयास है कि कम से कम सब्सिडी की जाए, और इसीलिए इसने क्या किया कि सब्सिडियों को डिवाइड किया अलग अलग कैटेगरीज में। पहली कैटेगरी है व्यापार विकृत और दूसरी है गैर व्यापार विकृत। व्यापार विकृत का मतलब है ऐसी सब्सिडी या ऐसी छूट जिससे व्यापार में अनुचित प्रथाएं शुरू होती है या व्यापार में भेदभाव होता है, व्यापार विकृत होता है, मतलब मुक्त व्यापार को बिगाड़ता है अगर, तो वो सब्सिडी क्या होगी, व्यापार विकृत सब्सिडी। और जो सब्सिडी व्यापार पर कोई प्रभाव नहीं डालती वो गैर व्यापार विकृत सब्सिडी है।
व्यापार विकृत को हम दो कलर्स में डिवाइड करते हैं, मैंने कलर भी इसीलिए लिए हैं, देखो आप, एम्बर बॉक्स या ब्लू बॉक्स। तो एम्बर बॉक्स जो है वो कहता है कि उत्पादन स्तर पर अगर आप कोई सब्सिडी दोगे, मतलब जब बीज आप खेत में डालने वाले हो तब से सब्सिडी अगर आपने देना शुरू कर दिया तो उससे क्या होता है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार विकृत होता है, ठीक है, क्योंकि उत्पादन करने वाले को काफ़ी सस्ती चीज़ें उत्पादित करने का मौका मिलता है और फिर वो मार्केट में उसको महंगा बेचता है। इसमें क्या क्या हो सकता है, खाद बीज, बिजली, सिंचाई, न्यूनतम समर्थन मूल्य, ये सारे उत्पादन के स्तर पर दी जाने वाली सब्सिडी है। और यही विवाद का सबसे बड़ा मुद्दा है, क्योंकि इस पर क्या है कि विकासशील देश इस पर सबसे ज़्यादा छूट देते हैं। विकसित देशों को ये देने की जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि विकसित देश क्या है कि रिसर्च पर इन पर काम ज़्यादा करते हैं, ठीक है, तो वो और छूट देते हैं। लेकिन एम्बर बॉक्स में ज़्यादातर विकासशील देश देते हैं, इनको दस परसेंट की छूट दी हुई है, ये कहते हैं नहीं ज़्यादा। इस दस परसेंट की छूट को बोलते हैं डी मिनिमिस। क्या बोलते हैं, डी मिनिमिस, एक शब्द प्रयोग होता है डी मिनिमिस, मतलब वो न्यूनतम अधिकतम छूट जो कि एम्बर बॉक्स के अधीन दी जा सकती है, अधिकतम सीमा उत्पादन मूल्य की, उसको डी मिनिमिस नाम से जाना जाता है। और विकासशील देश दस परसेंट जबकि विकसित देश पाँच परसेंट दे सकते हैं। विकसित देशों के लिए तो पाँच परसेंट भी बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि उनके व्यापार की मात्रा ही बहुत ज़्यादा है और वो ऑलरेडी विकसित हो चुके हैं, उन्होंने बहुत रिसर्च कर लिया है, उनके इन्वेस्टमेंट बहुत हो चुका है। लेकिन बेचारे विकासशील देश तो अभी आज़ाद हुए हैं दस पचास साल पहले और उनको कोई ज़्यादा समय नहीं हुआ है, तो उनको लगातार अपने क्षेत्र में काम करना पड़ता है, तो वो कहते हैं कि नहीं, इसको थोड़ा हमको छूट दो। फिर आता है ब्लू बॉक्स। ब्लू बॉक्स भी एक तरह की एम्बर बॉक्स ही है, लेकिन इसमें लिमिट कर दी जाती है क्षेत्र की। जैसे कि आप देखते हैं कि आ, अगर सोलर पैनल पे छूट मिल रही तो साढ़े सात एच पी तक की ही मिल रही है, ज़्यादा नहीं मिलेगी, तो निर्धारित कर दिया हमने, ठीक है। या फिर बोल दिया कि एक किसान को दो एकड़ तक ही ये छूट मिलेगी, उससे ज़्यादा नहीं। जैसे कि तारों तारबंदी के लिए हम छूट दे रहे हैं, तो बोल दिया कि अधिकतम इतने ही तारबंदी के लिए छूट मिलेगी, उससे ज़्यादा नहीं मिलेगी, या इतने रुपए तक मिलेगी। तो ये निर्धारित कर देना, आरक्षित कर देना, सीमित कर देना, ये क्या कहलाता है, ब्लू बॉक्स। इसमें खर्च की कोई सीमा नहीं है, आप कितना भी खर्च कर सकते हैं, लेकिन एक निर्धारित सीमा, एक एक शर्त लगाने के बाद में, ठीक है। और तीसरा आता है ग्रीन बॉक्स। ग्रीन बॉक्स में ज़्यादातर जो चीज़ें सम्मिलित है वो क्या है, आप देखिए, ग्रीन बॉक्स की ज़्यादातर चीज़ें वो है जो पर्यावरण संरक्षण से जुड़ी है, रिसर्च से जुड़ी हुई है, क्षेत्रीय विकास कार्यक्रमों से जुड़ी हुई है। तो बड़े देश इस पर ज़्यादा खर्च करते हैं और इसलिए वो लाभ भी पा जाते हैं। उनको पहले ही बीजों पर, इन पर बहुत रिसर्च करके सस्ते बीज और सब चीज़ें उपलब्ध होती है, ठीक है, मार्केट में। वही चीज़ हमारे यहाँ पर बहुत महंगी उपलब्ध होती है। तो ये चीज़ें होने की वजह से वो व्यापार में आगे बढ़ जाते हैं और इसीलिए कई बार यूरोपीय यूनियन, ब्राज़ील, भारत और अमेरिका जैसे देशों के बीच में क्या होता है, थोड़ा सा एक टकराव की स्थिति देखने को मिलती है। तो ये हो गई घरेलू समर्थन की बात, तीन सब्सिडियों की बात हो गई।
फिर है बाजार पहुंच। तो बाजार पहुंच का मतलब जैसा मैंने बताया, टैरिफ जितने भी हैं उनको कम करना या फिर और बाकी जो बाधाएं हैं उनको कम करना। और निर्यात सब्सिडी पर भी हम चर्चा कर चुके हैं, तो निर्यात सब्सिडी को भी कम करने की बात इसमें कही गई है। यह है कृषि पर समझौता। तीन चीजें याद रखिए कृषि पर समझौते की, घरेलू समर्थन, बाजार तक पहुंच और निर्यात सब्सिडी। घरेलू समर्थन में तीन तरह की सब्सिडी है, एम्बर बॉक्स, ब्लू बॉक्स और ग्रीन बॉक्स। क्लियर? चलिए, पहला समझौता हो गया। अब दूसरा समझौता देखते हैं, गैट्स या general agreement on trade in service. तो उन्नीस सौ पचानवे में ये लागू हुई और इसमें हमने सेवा क्षेत्र की बात की, सेवा क्षेत्र को भी हमने सम्मिलित कर लिया। तो इसीलिए तो बनाया गया था WTO, क्योंकि पहले केवल गैट था जो केवल किस पर बात करता था, वस्तु व्यापार पर। लेकिन अब हमको चाहिए था कि भैया अब हमको सेवा व्यापार की भी बात करनी है, हमको बौद्धिक संपदा व्यापार की बात करनी है, इसलिए फिर हम यहाँ पर गैट्स लाए। गैट्स में कुल मिलाकर के बारह अलग अलग सेवा क्षेत्र हैं जिनके नाम मैंने यहाँ पर दिए हुए हैं, ठीक है। और इन सभी क्षेत्रों में ये नियम बनाता है और उनके अधीन ये लागू होते हैं। कई बार गैट्स की आलोचना होती है किस आधार पर, कुछ ऐसी सेवाओं पर जिनको सार्वजनिक सेवाएं कहते हैं, जैसे कि बिजली, शिक्षा, स्वास्थ्य, पानी। अब आप जानते हो कि एमएफएन का दर्जा देना और जो क्या बोलते हैं राष्ट्रीय उपचार या नेशनल ट्रीटमेंट जो है वो हमको इन तीनों समझौतों में लागू करना पड़ता है, गैट में भी, गैट्स में भी और ट्रिप्स ट्रिप्स में भी। तो क्या होगा, मान लीजिए विदेशी कोई कंपनी यहाँ निवेश करेगी तो वो इसको व्यापार का साधन बनाएगी, बिजली को, शिक्षा को। तो इससे क्या होगा, ये चीज़ें महंगी होगी। अगर ये चीज़ें महंगी होती हैं या फिर इन चीज़ों में अगर व्यापार के स्तर पे काम किया जाता है तो फिर लोगों के लिए जो मूलभूत सुविधाएं उपलब्ध कराना है वो भी मुश्किल हो जाता है। तो ये राज्य का विषय रही है हमेशा से, पानी फ्री उपलब्ध होना चाहिए। पानी को भी अगर आप मान लीजिए रेट तय कर दोगे तो क्या होगा, व्यावसायीकरण हो जाएगा, ठीक है। तो इस आधार पर कई बार इसका आलोचना की जाती है। अगर हम बात करें ट्रेड इन सर्विस की तो चार मोड्स इसमें माने जाते हैं। पहला है क्रॉस बॉर्डर बॉर्डर अप्लाई सप्लाई, जैसे कि आपने कोई एक सॉफ्टवेयर बनाया और विदेश बेच दिया, विदेश के देश को बेच दिया, अब यहीं बैठे बैठे, तो ये क्रॉस बॉर्डर बॉर्डर सप्लाई हो गई। दूसरा होता है कंजम्पशन अब्रॉड, तो when a person consume service in another member country, जैसे कोई घूमने आता है तो वो यहाँ पर हमारी सेवाएं लेता है, आतिथ्य की सेवाएं लेता है, तो वो कंजम्पशन अब्रॉड कैटेगरी में गया। तीसरा होता है कॉमर्शियल प्रेजेंस, मतलब व्यावसायिक उपस्थिति, जैसे कि आपने क्या किया, अपनी कंपनी की एक ब्रांच विदेश में भी खोल ली, ठीक है। तो ज़्यादातर जो साठ परसेंट जो ग्लोबल सर्विस ट्रेड है वो इसी के अंतर्गत आता है। और चौथा होता है मूवमेंट ऑफ नेचुरल पर्सन, जैसे कि हमारे यहाँ से जो है पंडित रविशंकर गए कंसर्ट करने विदेश में, तो वो इस कैटेगरी में आ जाता है। ये हमारे गैट समझौते के बारे में चार मोड हो गए जिनसे सर्विसेज को हम देखते हैं।
फिर आता है बौद्धिक संपदा पर ट्रिप समझौता। यह भी एक जनवरी उन्नीस सौ पचानवे को ही लागू हुआ WTO के साथ में और बौद्धिक संपदा पर किया गया व्यापक समझौता है। वैसे तो इसके लिए एक वीपो नामक संगठन बना हुआ है, वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन। मैं इस पर बात नहीं करूंगा क्योंकि ये आपके लॉ के नोट्स में अवेलेबल है पेपर थ्री में, ठीक है। तो मैंने वो आपको अवेलेबल करा रखे हैं, RAS junction ऐप पर ही आपको मिल जाएंगे, उसमें आप पढ़ना, ठीक है, वहाँ पर वो डिटेल में मैंने दिया हुआ है। तो ये एक समझौता देशों के बीच में बनाया गया और कुछ मानक तय किए गए ताकि बौद्धिक संपदा का संरक्षण किया जा सके। इस समझौते का दूसरा नाम है बर्न और पेरिस प्लस समझौता। तो बर्न और पेरिस में पहले दो समझौते हुए हैं, आगे मैं बताऊंगा वो दोनों क्या हैं छोटे-छोटे संक्षेप में, ठीक है। तो बर्न जैसे कॉपीराइट से रिलेटेड है, पुस्तक खास करके जो प्रिंटिंग मटेरियल होता है और जो साहित्यिक चीज़ें हैं उनके लिए, ठीक है। पेरिस प्लस में कुछ और चीज़ें, तो इन दोनों को मिलाकर के प्लस समझौता हम बोलते हैं, बर्न और पेरिस प्लस समझौता। क्या करता है ये समझौता? कुछ मानक तय करता है, ठीक है, उनको लागू करता है और विवादों को निपटाता है। बिल्कुल सेम टू सेम वही चीज़ है जो बाकी समझौतों में हो रहा है, इसमें भी वही होगा। तो कोई घबराने की जरूरत नहीं है कि सर बहुत स्पेशल पढ़ रहे हैं, कहाँ पढ़ रहे हैं स्पेशल, सिंपल है। मानक कोई भी नियम बना दिए, उनको लागू करवाना और विवादों को निपटाना, वही पीछे भी वही काम हो रहा था, बाकी गेट में भी यही काम है, आपके गेट्स में भी यही काम है, सब में यही काम करना है। ट्रिप्स में कौन कौन से बौद्धिक संपदा अधिकार हैं, तो नाम पूछ लेगा, जैसे ट्रिप्स के बौद्धिक संपदा अधिकार कौन से हैं, तो जैसे पेटेंट हो गया, ट्रेडमार्क हो गया, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन हो गया, कॉपीराइट हो गया, औद्योगिक डिजाइन हो गया या ट्रेड सीक्रेट हो गया। मैं इन पर बात नहीं करूंगा, ये आपके लॉ के नोट्स में अवेलेबल हैं, आप वहां पर देख सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं रिपोर्ट्स की। विश्व व्यापार रिपोर्ट, अब जैसे आपने देखा डब्ल्यू बी की रिपोर्ट्स हमने देखी, World Bank की तीन रिपोर्ट मैंने आपको बताई थी वहाँ पर। एक तो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस बंद हो चुकी है अब, दूसरी बताई थी मैंने ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स, ठीक है, और तीसरी बताई थी मैंने ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट। ये तीनों डब्ल्यू बी करता है। फिर मैंने आपको IMF की भी बताई थी। मैं आपको इसलिए याद करा रहा हूँ ताकि तुलनात्मक अध्ययन हो जाए, आप कंफ्यूज ना हो। IMF ने वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक जारी करता है, ठीक है, एक ये करता है ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट, और एक ये करता है फिस्कल मॉनिटर, ठीक है, ये तीन रिपोर्ट्स IMF करता है। WTO भी तीन रिपोर्ट जारी करता है। पहली है वर्ल्ड ट्रेड स्टैटिकल रिव्यू, जिसमें ये पूरे आंकड़े प्रदान करता है, ठीक है, जितने भी हैं। दूसरा है वर्ल्ड ट्रेड रिपोर्ट, जिसमें ये बताता है कि आने वाले समय में व्यापार की क्या गति होगी, कितना विकास होगा, मुद्दों पर कितनी बहस हो सकती है, आगे हम क्या कुछ और नए नियम लागू कर सकते हैं, ये सारी बातें वर्ल्ड ट्रेड रिपोर्ट में बताता है। और तीसरा होता है एनुअल रिपोर्ट, जो इसकी खुद की पर्सनल, इसके कर्मचारी और इनसे जुड़ी हुई होती है, बजट से जुड़ी हुई होती है। वर्ल्ड ट्रेड रिपोर्ट सबसे इंपॉर्टेंट है, जैसे कि 2023 की वर्ल्ड ट्रेड रिपोर्ट को रीग्लोबलाइजेशन शीर्षक के साथ में लागू किया गया।
तो ये कहती है कि एक बार फिर से हम ग्लोबलाइजेशन करें, पुनः वैश्वीकरण करें और वापस से अर्थव्यवस्थाओं, लोगों और इन सब का एकीकरण करें जो बिखर चुका है। इस समय हम देख रहे हैं कि देशों के बीच में मनमुटाव बहुत ज़्यादा है और ख़ास करके यूक्रेन युद्ध और बाकी चीज़ों के बाद में, कोरोना के बाद में जो है देश वापस से अपने क्षेत्रों को संरक्षित करने का प्रयास कर रहे हैं। जैसे चीन प्रतिबंध लगा रहा है अमेरिका पे, अमेरिका प्रतिबंध लगा रहा है चीन पे, रूस पे, यूक्रेन पे, इस तरह की चीज़ें, ठीक है। तो इसमें कहा गया है कि जैसे जैसे भू राजनीतिक तनाव बढ़ रहा है, जियोपॉलिटिकल स्ट्रेस बढ़ रहा है, यूक्रेन संघर्ष हुआ, चीन जैसे आगे बढ़ रहा है, तो उससे व्यापार ठप हो रहा है, नुकसान हो रहा है। जो हमारी रेजिलिएंट आपूर्ति श्रृंखलाएं हैं वो इसमें गड़बड़ हो रहा है, ठीक है। इसलिए चाहिए कि व्यापार एकीकरण होना चाहिए, खास करके जो ग्रीन टेक्नोलॉजीज हैं वो सभी देशों को प्राप्त होनी चाहिए, भले ही बड़े देश उसको बनाएं। तो ये है पुनः वैश्वीकरण, मतलब एक ऐसी अवधारणा जो वैश्वीकरण को और अधिक समावेशी, सुरक्षित और टिकाऊ बनाता है, एसडीजी के अनुकूल बनाती है, ठीक है, और आर्थिक एकीकरण की बात करती है, उसको हम बोलते हैं पुनः वैश्वीकरण। तो ये विश्व व्यापार रिपोर्ट 2023 का मुद्दा है, रीग्लोबलाइजेशन। क्लियर? चलिए अब बात करते हैं डंपिंग की। डंपिंग मैंने पहले भी बोला था कि कोई देश क्या करेगा, जानबूझ करके मार्केट से कंपटीशन खत्म करने के लिए अपने यहाँ से उत्पाद को कम कीमत पर दूसरे देश में इकट्ठा कर देगा। इससे क्या होगा कि वहां पर वो चीज़ सस्ती मिलेगी, सस्ती मिलेगी कि तो लोग उसको खरीदेंगे, भले ये नुकसान खा रहा है देश खुद अभी के लिए, क्योंकि ये पैसे वाला है, तो ये क्या करेगा, अभी वहां सस्ता देगा, सस्ता देते हुए बाकी कंपटीशन को खत्म कर देगा और धीरे धीरे फिर क्या होगा, वहां पर वो अपना एक छत्र अधिकार स्थापित कर लेगा। इसको अनुचित व्यापार समझौता बोला जाता है। और अधिकार है कुछ देशों को एंटी डंपिंग शुल्क लगाने का। तो जैसे मान लीजिए कोई देश अपने यहाँ पर कोई ऐसे एक वेयर हाउस बना करके चीज़ों को डंप कर रहा है, तो हम क्या करेंगे, उस पर एंटी डंपिंग शुल्क लगा देंगे। इससे क्या होगा कि जो कमी उसने की अपने शुल्क में, उतना शुल्क हम चेप देंगे उसके, ठीक है। तो इससे क्या होगा, वो मान लो पच्चीस रुपए की चीज़ को बाईस रुपए में यहाँ रखवा रहा है, हमने बोला नहीं रुक जा, हम चार रुपये और लगा देते हैं, अब छब्बीस में हो गई आज आप। तो ये तरीका किया जा सकता है। तो अनुच्छेद छः में बताया गया है कि किन किन वस्तुओं पर एंटी डंपिंग शुल्क लगाया जा सकता है। आयात पर एंटी डंपिंग शुल्क लगाया जा सकता है, ऐसा किया जा सकता है डंपिंग को रोकने के लिए। अब अगर शुल्क लगेगा तो कोई डंपिंग करेगा ही नहीं, ठीक है। अगला है 2022 में जो बारहवां मंत्री स्तरीय सम्मेलन हुआ उसके क्या परिणाम हुए। तो इसमें विशेषकर खाद्य असुरक्षा पर बात की गई कोरोना के बाद में, और कहा गया कि कुछ समय के लिए हम जो है निर्यात प्रतिबंधों से छूट प्रदान कर सकते हैं, जो भी वर्ल्ड खाद्य कार्यक्रमों के लिए खरीद होती है। जैसे भारत में भी एक बहुत बड़ा खाद्य कार्यक्रम चलाया जाता है हमारे यहाँ पर, ठीक है, एमएसपी से और जो हमारे खाद्य सुरक्षा कार्यक्रम है उसके अंतर्गत, तो उसमें छूट देना, निर्यात प्रतिबंधों से छूट देना, ये इसमें बात इन्होंने आपस में की।
फिर है सब्सिडी और प्रतिकारी उपाय। अब मान लो कोई देश अपने देश में बहुत ज़्यादा सब्सिडी दे रहा है, तो ऐसे में उसको कम करने के लिए, उसके प्रभाव को कम करने के लिए आयात करने वाला देश क्या करेगा, उस पर अतिरिक्त शुल्क लगा देगा, काउंटर वेलिंग शुल्क, उसी को बोलते हैं subsidy and countervailing measures. ठीक है, तो घरेलू उत्पादकों को नुकसान से बचाने के लिए कोई देश अगर ज़्यादा सब्सिडी करता है तो उसको या तो आप क्या करेंगे, सब्सिडी वापस लेने के लिए कहेंगे, या फिर क्या करेंगे, प्रतिकूल प्रभाव को दूर करने के लिए जो विवाद निपटान प्रक्रिया, डिस्प्यूट सेटलमेंट की बात करेंगे, और वहाँ पर भी नहीं हो रहा है तो फिर क्या करेंगे, आयात पर काउंटर वेलिंग शुल्क आप और लगा दोगे। ये तरीका आप अपना सकते हो। ट्रेड फैसिलिटेशन एग्रीमेंट, फैसिलिटेशन का मतलब होता है सुविधा देना। तो कई बार क्या होता है, किसी देश का जो प्रशासन होता है ना, उसकी कमियों की वजह से व्यापार को नुकसान पहुंचता है। तो नियमों को थोड़ा सिंपल करने के लिए, ठीक है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस करने के लिए ये ट्रेड फैसिलिटेशन एग्रीमेंट किया गया 2013 में बाली में, और ये 2017 से लागू है। तो इसमें कहा गया है कि जब भी कोई भी माल एक देश से दूसरे देश में जाए तो उसको त्वरित उसकी आवाजाही होनी चाहिए, मतलब उसमें कोई बाधाएं नहीं होनी चाहिए। तो जितने भी जो शुल्क अनुपालन है वो थोड़ा उसको आप ऑनलाइन कीजिए, उसको फास्ट कीजिए, उसमें लगने वाले समय को कम कीजिए, ताकि वो चीज़ें कम दामों पर, क्योंकि जैसे जैसे समय बढ़ता है दाम भी बढ़ जाता है चीज़ों का, ठीक है। तो इसलिए टेक्निकल सहायता देना, क्षमता निर्माण करना, अधिकारियों को इंटरनेशनल लॉज के लिए अवेयर करना, उनको बराबरी के दर्जे पर लाना, ये सारा काम इसमें होता है। फिर है व्यापार संबंधित निवेश उपायों पर समझौता, जिसको हम ट्रिम समझौता बोलते हैं, ट्रेड रिलेटेड इन्वेस्टमेंट मेजर्स पर एक समझौता। तो क्या है कि जो निवेश से जुड़े हुए नियम बनाए गए हैं, जैसे कि आप 40% निवेश कर सकते हैं, 50% कर सकते हैं विदेशी देशों के लिए, उसको कम करने की बात की गई है। तो कुछ निवेश उपायों के कुछ व्यापार में विकृत प्रभाव हो सकते हैं और इसीलिए उनको कम करने की बात इस समझौते में कही गई है कि व्यापार को प्रभावित नहीं होना चाहिए निवेश समझौतों से। ऐसे निवेश समझौतों को रोकना या उनमें कमी करना। बर्न कन्वेंशन मैंने आपको बता दिया पहले ही, ये साहित्य और कलात्मक कार्यों की सुरक्षा के लिए विपो की एक संधि है। डी मिनिमिस हमने पढ़ा था एम्बर सब्सिडी में। डी मिनिमिस मतलब जो कम से कम आप न्यूनतम मात्रा सब्सिडी की, ठीक है, जो कि डब्ल्यू सदस्य कर सकते हैं, जैसे 5% और 10% हमने जो लगा रखी है। पर्यावरणीय वस्तु किनको बोलते हैं? जो वस्तुएं पर्यावरण से संबंधित है और जिनसे पर्यावरण को सुदृढ़ बनाने में मदद मिलती है, जैसे वायु प्रदूषण नियंत्रण, नवीकरणीय ऊर्जा, अपशिष्ट प्रबंधन और जल उपचार, पर्यावरणीय प्रौद्योगिकियां, कार्बन कैप्चर और भंडारण, ये सारी चीज़ें। मुक्त व्यापार क्षेत्र, दो देशों के बीच में कोई समझौता जिसमें वो अपने शुल्क माफ कर देते हैं एक दूसरे पर कुछ वस्तुओं पर, उनको बोलते हैं मुक्त व्यापार समझौता, ठीक है। निःशुल्क राइडर किसको बोलेंगे? मान लीजिए एक मैं देश हूँ, बाकी देशों के साथ मैं समझौता कर रहा हूँ, ये सब देश एमएफएन में कुछ छूट देते हैं अपने देशों को कि यार 5% शुल्क लगाएंगे, 2%, और ये किसी पर कोई छूट नहीं देता, लेकिन इन सबसे लाभ प्राप्त करता है। इस तरह से अगर कोई देश बिना व्यापार की रियायत देते हुए एमएफएन के लाभ प्राप्त करता है ना, उसको बोलते हैं निःशुल्क राइडर। फ्री में ही मजे ले रहा है ये, जैसे कि भैंस के ऊपर कई बार कौवे बैठ के घूमते हैं ना, वो वाली बात है।
G thirty three G thirty three विकासशील देशों का एक गठबंधन है जिसमें भारत भी सम्मिलित है और ये लगातार कृषि क्षेत्र में और उदार प्रयासों की बात करते हैं, ठीक है। तो विभेदक उपचार, विशेष और विभेदक उपचार की मांग ये करते हैं और लगातार कहते हैं कि खाद्य सुरक्षा के लिए हमको हमारे कृषि बाजार में सीमित खोलने की हमको अनुमति होनी चाहिए। मतलब जैसे भारत इतना गेहूं उत्पादित करता है तो वो बाहर से आयात ना करे, तो आयात पर वो शुल्क लगा सकता है। ये सभी चीज़ें जी थर्टी थ्री देशों के माध्यम से बात इस पे की जाती है। तो एक संगठन है ये जो मुद्दे, कृषि वाले मुद्दे पर चर्चा करता है, रिप्रेजेंट करता है विकासशील देशों को। विशेष सुरक्षा तंत्र, स्पेशल सेफगार्ड मैकेनिज्म, विकासशील देशों के लिए एक विशेष सुरक्षा तंत्र है, ठीक है। सेम टू सेम जो हानिकारक कृषि आयात पर टैरिफ लगाने की बात करता है, इस पर भी चर्चा चल रही है। रोम कन्वेंशन, वही सेम टू सेम वीपो में एक और कन्वेंशन है, ठीक है। तो ये कन्वेंशन है कलाकारों, प्रसारण संगठनों और जो विभिन्न प्रकार के टेक्निकल जो चीज़ें बनाने वाले हैं, खास करके कला से जुड़ी हुई, उन पर, उनको लेकर के, उनकी सुरक्षा को लेकर के WTO, यूनेस्को और इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की एक संधि है, रोम कन्वेंशन। फिर आता है क्षेत्रीय व्यापार समझौते, रीजनल ट्रेड एग्रीमेंट। मैंने बता दिया आपको बहुत से समझौते जो किसी रीजन में लागू किए जाते हैं और जिनमें छूट प्रदान की जाती है। पेरिस कन्वेंशन, पेरिस कन्वेंशन में आपके औद्योगिक बौद्धिक संपदा, इंडस्ट्रियल जो भी आपका इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है, पेटेंट हो गए, इंडस्ट्रियल डिजाइन्स हो गई, इन सब की सुरक्षा के लिए वीपो की एक संधि है। तरजीही व्यापार व्यवस्था, तो विकास विकसित देशों के द्वारा विकासशील देशों को दी जाती है। तो मैंने इसलिए अलग अलग कर दिया, भाई दो नंबर का क्वेश्चन आया ना तो आप लिख सको, बाकी मैं समझा पहले ही आपको सारा चुका हूँ। बस इतना ही है WTO में, ज़्यादा हो गया होगा मैं मानता हूँ, लेकिन अब बात करते हैं कुछ और चीज़ों की। देखो दोस्तों, इंग्लिश और हिंदी का जो PAPER 4 है ना, ये 200 नंबर का है और ये 200 नंबर का पेपर आपके सिलेक्शन के लिए बहुत घातक भी हो सकता है तो बहुत लाभदायक भी हो सकता है। इसकी प्रैक्टिस हम जनरली नहीं करते हैं और इसीलिए 15 अक्टूबर से, मतलब पिछले कुछ दिनों से हमने ये टेस्ट सीरीज शुरू की है जिसमें 15 के करीब हमारे टेस्ट हैं। एक घंटे का पेपर हर वीक हम करने वाले हैं, संडे को आपको मिलेगा। ऑनलाइन हमारे पोर्टल से आप इसको डाउनलोड करके या तो सिंपल सादा पेज पर या फिर जो है हमारे प्रिंट आउट पर आप लिख करके और इसे अपलोड कर सकते हैं और अपलोड करके और आप अपने तैयारी को परख सकते हैं कि आप किस स्तर पर हैं। यहाँ पर आपको बहुत ही विशेष प्रश्न उपलब्ध कराए जाएंगे जिनकी परीक्षा में आने की भी पूरी पूरी संभावनाएं होंगी। इनके डिटेल्ड सॉल्यूशन भी हम आपको दे रहे हैं और केवल पाँच सौ रुपये में ही आपको अवेलेबल है, जो मार्केट में सबसे सस्ता है और गुणवत्तापूर्ण भी है। अब आप मुझे खुद बताओ कि आपको इतने गुणवत्तापूर्ण नोट्स अगर कहीं मिल रहे हों किसी भी चैनल पर, कोई भी फ्री की क्लासेस में आपको दे रहा हो तो बताओ। बकवास खूब लोग करेंगे लेकिन जो अच्छा कंटेंट है ना वो बहुत कम देते हैं। अच्छे कंटेंट के साथ जाइए, अच्छे तरीके से तैयारी कीजिए ताकि आप अच्छे अंक भी प्राप्त कर पाएँ। तो हमारा टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर लें, ठीक है। इसी तरह क्लासेस देखते रहो, बने रहो मेरे साथ। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।